नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव चौधरी स्वागत करता हूं आप सबका अपने परिवार SWADHYAY SHREE में। I hope so आप लोग स्वस्थ होंगे और घर पर होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। वैसे मैडम ने आप लोगों को बताया होगा कि आज से मैं आपको HINDI पढ़ाऊँगा। <clears throat> जितना भी होगा बेस्ट होगा। आप लोगों को जितना यहाँ पे नोट कराया जाएगा वो आप लोगों के EXAM के लिए बेस्ट होगा, उससे बाहर कुछ नहीं आएगा। बस आप लोगों को अच्छे से नोट्स बनाने हैं, कॉपी और पेन अपने पास रखिए, जितना आपको यहाँ पे नोट कराया जाता है उसको नोट करिए और नोट्स बनाइए, ताकि जब आपका EXAM हो तो आप अच्छे से क्विक रिवीजन कर सको, क्योंकि अपने ही नोट्स से क्विक रिवीजन किया जा सकता है। बस जितना यहाँ पे कराया जाए उसे बिल्कुल भी मत छोड़ना, नोट कर लेना अच्छे से। ठीक है बच्चों, अब हम शुरू करते हैं आपका आज का पहला अध्याय, पहला चैप्टर, जिसका नाम है भाषा और BHASHA KA VIKASH। भाषा क्या होता है, क्या होती है भाषा? भाषा शब्द संस्कृत की भाष धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है बोलना या कहना। अर्थात इसके द्वारा हम अपने मन के विचारों को एक दूसरे तक पहुंचा सकते हैं, एक दूसरे को समझा सकते हैं, एक दूसरे के मन के भी, किसी दूसरे के मन के विचारों को समझ सकते हैं। भाषा ही वह माध्यम है जिसके द्वारा हम स्पष्ट रूप से अपनी बात को समझा सकते हैं। भाषा, अगर हम ये कहें कि बस भाषा एक साधन है अपने मन के विचारों को समझाने का और यहाँ तक ही सीमित है, तो यह सोचना काफ़ी हद तक गलत है, क्योंकि अगर हम व्यापक रूप से देखते हैं तो भाषा भाषा का हमारे जीवन पर विशेष महत्व होता है, हमारे चरित्र पर विशेष महत्व होता है, हमारे सामाजिक जीवन पर विशेष महत्व, हमारे सामाजिक जीवन पर विशेष महत्व होता है और हमारे ज्ञान पर भी विशेष महत्व होता है। अर्थात भाषा के द्वारा हमारे चरित्र का निर्माण होता है। हम नोट करते हैं भाषा। भाषा शब्द संस्कृत की भाष धातु से बना है। शब्द संस्कृत की संस्कृत की भाष धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है बोलना या कहना, जिसका अर्थ होता है बोलना या कहना। अर्थात भाषा वह माध्यम है भाषा वह माध्यम है जिसके द्वारा जिसके द्वारा हम अपने मन के विचारों को एक दूसरे को जिसके द्वारा हम अपने मन के विचारों को एक दूसरे को समझा सकते हैं। अगर हम व्यापक रूप से बात करते हैं तो भाषा का हमारे चरित्र पर विशेष महत्व होता है। अगर हम व्यापक रूप से बात करते हैं, अगर हम व्यापक रूप से देखते हैं तो भाषा का हमारे हमारे जीवन पर हमारे जीवन पर विशेष हमारे जीवन पर विशेष महत्व होता है। विशेष भाषा का हमारे चरित्र पर और हमारे सामाजिक जीवन पर, भाषा का हमारे चरित्र पर चरित्र पर और सामाजिक जीवन पर सामाजिक जीवन पर जीवन पर विशेष महत्व होता है। भाषा हमेशा सरल से कठिन से सरल की ओर प्रभावित होती है। भाषा परिवर्तनशील होती है, ये हमेशा कठिन से सरल की ओर प्रभावित होती है। जिस प्रकार संस्कृत भाषा जिस प्रकार संस्कृत भाषा थी और वो संस्कृत भाषा धीरे धीरे परिवर्तित होती रही और आज HINDI का रूप बन गया। जैसे अट्टालिका से बना अटारी और अट्टालिका से बना अटारी, आम्र से बना आम। ये आम्र बोलना आसान नहीं था, आम्र आम्र बोलना आसान नहीं था आम के मुकाबले, क्योंकि आम बोलना आसान है। तो इसलिए भाषा का रूप परिवर्तित हुआ, जैसे जैसे आवश्यकता हुई और भाषा का रूप परिवर्तित होता चला गया। भाषा हमेशा परिवर्तनशील रहती है।
भाषा हमेशा परिवर्तनशील, भाषा हमेशा परिवर्तनशील रहती है। यह कठिन से सरल की ओर प्रवाहित होती है। भाषा हमेशा से परिवर्तनशील रही है। संस्कृत से आज HINDI का विकास हुआ। HINDI का विकास क्रम हम आने वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, लेकिन अभी आप जान लीजिए कि संस्कृत से ही HINDI का विकास हुआ है। तो जो संस्कृत कठिन भाषा हुआ करती थी उसका विकास होते होते आज HINDI का विकास हो चुका है और HINDI संस्कृत के मुकाबले बहुत ज़्यादा आसान है। इसलिए भाषा जो है वो हमेशा परिवर्तनशील रहती है और भाषा हमेशा कठिन से सरल की ओर प्रभावित होती है। अगर बात करते हैं हम कि भाषा के प्रकार होते हैं, भाषा के कुछ मुख्यतः आठ प्रकार होते हैं। जो <clears throat> भाषा के मुख्यतः आठ प्रकार होते हैं। अगर हम लोग सोचते हैं कि जो हम भाषा बोलते हैं बस यही एक भाषा है, अर्थात स्पष्ट भाषा जैसे हम बोलते हैं, जैसे आपकी HINDI हुई, बंगाली हुई, कन्नड़ हुई, तमिल हुई, आपकी अंग्रेज़ी हुई, चाइनीज़ हुई, अदर लैंग्वेज जो हम व्यापक रूप से बोलते हैं, एक बड़े क्षेत्र में बोलते हैं। तो अगर आप लोग सोचते हैं कि बस यही भाषा है तो नहीं, भाषा के रूप अनेक रूप होते हैं। भाषा के मुख्यतः आठ प्रकार होते हैं। भाषा के मुख्यतः मुख्यतः भाषा के मुख्य आठ प्रकार होते हैं। भाषा के मुख्य आठ प्रकार होते हैं। स्पष्ट भाषा, अस्पष्ट भाषा, लिखित भाषा, अलिखित भाषा, इंगित भाषा, वाचिक भाषा, मौखिक भाषा, स्पर्श भाषा।
भाषा के मुख्यतः आठ प्रकार होते हैं और अगर मुख्यतः आठ प्रकार की बात करते हैं तो इसमें है आपकी स्पष्ट भाषा, अस्पष्ट भाषा, लिखित भाषा, अलिखित भाषा, इंगित भाषा, वाचिक भाषा, मौखिक भाषा और स्पर्श भाषा। अगर स्पष्ट भाषा की बात करते हैं तो स्पष्ट भाषा वे सभी भाषाएं होती है जो वर्तमान समय में बोली जाती है। उन सभी भाषाओं में आसानी से, उन सभी भाषाओं को हम आसानी से समझ सकते हैं और अपने, अपनी बात को आसानी से किसी दूसरे को समझा भी सकते हैं। <clears throat> वो इस सभी स्पष्ट भाषा है जो आज के समय में बोली जाती है। स्पष्ट भाषा। जो अस्पष्ट भाषा होती है वो अस्पष्ट भाषा कहलाती है। जो जैसे मोहनजोदड़ो वाली भाषा, मोहनजोदड़ो की सभ्यता में जिस भाषा का विकास हुआ था, जो भाषा उस टाइम बोलते थे वो चित्रात्मक थी, जिसे हम आज समझ नहीं सकते, वो अस्पष्ट है, वो अस्पष्ट है, उसे हम आज तक नहीं समझ सके हैं। वो चित्रात्मक भाषा थी, वो अस्पष्ट भाषा होती है। लिखित भाषा, <clears throat> लिखित भाषा जैसे मौखिक भाषा की बात करते हैं, मौखिक भाषा, मौखिक भाषा मुख्यतः आपके टीवी सीरियल में और फिल्मों में इसका यूज़ किया जाता है। फिल्मों में इस भाषा को बोलते हैं। जब दो लोग, दो मनुष्य आपस में बात करते हैं तो जिस जैसे वे वार्तालाप करते हैं वे मौखिक भाषा होती है, मौखिक भाषा का उपयोग किया जाता है। जब प्रारंभ में मनुष्य भाषा बोलनी सीख रहा था तो जैसे उससे पहले मनुष्य क्या करता था, उससे पहले जो आदि मानव होते थे वो इशारों में बात किया करते थे। वो नॉर्मली ऐसी ही बात किया करते थे, उनकी कोई भाषा नहीं थी, कुछ इशारों में बात करते थे, कुछ ऐसी आवाज़ निकालते थे। उसके बाद धीरे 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 उनके <clears throat> शरीर का विकास होता चला गया और शरीर के विकास के साथ ही हमारी भाषा का भी धीरे धीरे विकास हुआ, क्योंकि हमारे शरीर की बनावट के आधार पर ही हमारी भाषा का भाषा का आधार होता है। जैसे चाइना, चाइनीज़ जो लोग होते हैं उनकी जो शरीर की बनावट है वो अलग है, इसी प्रकार उनकी चा, चाइना वालों की भाषा भी कुछ अलग है। और जैसे हमारा इंडियंस, इंडियंस के यहाँ पे लगभग HINDI बोली जाती है, तो HINDI या अदर लैंग्वेज, तो जैसे <clears throat> तो ये जो होती है, ये जो भाषा का विकास होता है वो कहीं ना कहीं हमारे शरीर से, हमारे गले से, जो हमारा गला होता है, गला, इसके बनावट के आधार पर भी शब्दों का विकास होता है। <clears throat> अब बात करते हैं, जैसे हम टॉपिक पर आते हैं, जैसे जो आदि मानव थे वो इशारों से बात कर, किया करते थे या फिर वो आ, कुछ आवाज़ें निकालते थे। उसी आधार पर धीरे धीरे भाषा का विकास हुआ और विकास होते होते उसे लिपिबद्ध किया गया। पहले वो मौखिक, पहले वो कैसी भाषा थी, वो इंगित भाषा थी, पहले वो इशारा करके समझाते थे और फिर वो मौखिक भाषा का प्रयोग करने लगे। उसके बाद उन्हें आवश्यकता हुई और उन्हें उन्होंने भाषा को लिपिबद्ध कर दिया, अर्थात लिखित भाषा बना दिया। उन्होंने भाषा को लिखित भाषा बना दिया, लिखित भाषा बना दिया, उसकी एक लिपि बना दी, ठीक है। उससे पहले वो अलिखित हुआ करती थी, उसके बाद वो लिखित हो गई और उसे लिपिबद्ध कर दिया गया, उसका एक व्याकरण बना दिया गया, ठीक है। स्पर्श भाषा क्या होती है? स्पर्श भाषा वह भाषा होती है, स्पर्श भाषा की अगर हम बात करते हैं, स्पर्श भाषा वह भाषा होती है जिस भाषा के द्वारा जो लोग <clears throat> जो लोग देख नहीं सकते, जो लोग देखते देख नहीं सकते या बोल नहीं सकते, जैसे कुछ लोग ऐसे होते हैं जो जो देख नहीं सकते, उनके लिए एक एक भाषा का विकास हुआ है जिसे इंगित, जिसे वो क्या करते हैं, उसे वो छू छूते हैं, स्पर्श करके देखते हैं। उनके लिए कुछ पॉइंट होते हैं, जैसे उनके लिए ऐसे पॉइंट होता है, ऐसे इनको इसका कुछ मतलब होता है, वो इसे स्पर्श करते हैं ऐसे और वो पहचान जाते हैं कि कौन सी भाषा है ये, मतलब ये कि लिखा क्या हुआ है। ये उसे ब्रेल लिपि बोलते हैं, ब्रेल लिपि। वो स्पर्श करके समझ जाते हैं, थोड़ी कठिन होती है लेकिन वो उन लोगों के लिए विशेषकर बनाई जाती है और वो लोग उसे समझ भी सकते हैं। तो वो स्पर्श करके समझते हैं और अपनी सारी बातों को वो समझा भी सकते हैं। उसके बाद वो बोल तो सकते ही है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बोल नहीं सकते, देख सकते हैं लेकिन बोल नहीं सकते। उन लोग, वे लोग क्या करते हैं, वे लोग अपनी भाषा को इशारे से अर्थात इंगित करके समझाते हैं, इशारे से समझाते हैं। वे अपनी बात, अपनी बातों को इशारे से समझाते हैं। तो <clears throat> जैसे स्पर्श होगी आपकी इंगित भाषा हो गई। इंगित भाषा वे लोग समझाते हैं जो लोग देख नहीं जो लोग बोल नहीं सकते। वे जैसे उन्हें पानी चाहिए तो वे क्या करेंगे, पानी के लिए <clears throat> वो इशारा करके बताएंगे आपको कि हमें पानी चाहिए। वो लोग बोल नहीं सकते या उन्हें कुछ भी चाहिए, कुछ भी सामान चाहिए, उस चीज़ के लिए वो इशारा कर देंगे। किसी को अपने पास बुलाना है तो भी वो इशारा करके ही बुलाएंगे। किसी चीज़ को उठाना है, किसी पे कुछ लेना है तो वो बोलेंगे, बोल नहीं सकते, वो इशारा करेंगे, इंगित करेंगे तो <clears throat> वो इंगित करेंगे। ठीक है बच्चों, ये भाषा के मुख्यतः आठ प्रकार आठ प्रकार होते हैं। अब बात करते हैं हम भाषा के मुख्यतः विविध रूप होते हैं। भाषा के विविध रूप होते हैं। भाषा के मुख्यतः विविध रूप होते हैं। जैसे अगर बात करते हैं मातृभाषा की, मातृभाषा की बात करते हैं, मातृभाषा, मातृभाषा। नंबर दो राष्ट्रीय भाषा और नंबर तीन आपकी राज्य, मातृभाषा, राष्ट्रीय भाषा और Hindi हमारी राजकीय भाषा है, राजकीय भाषा। मातृभाषा, मातृभाषा कौन सी भाषा होती है? मातृभाषा राजकीय भाषा या राज्य भाषा, ठीक है, राजभाषा इसे हम लिख सकते हैं, राजकीय भाषा भी लिख सकते हैं या हम इसे राज्य भाषा भी लिख सकते हैं। थोड़ा आसान हो जाता है, थोड़ा समझने में थोड़ा आसान होता है राजभाषा।
राजभाषा, ठीक है, ताकि आप लोग अच्छे से समझ सको। अब देखिए मातृभाषा क्या होती है। मातृभाषा वह भाषा होती है जो जिसे हमें सीखने के लिए किसी स्कूल की, किसी कॉलेज की आवश्यकता नहीं होती। इसे इसे सिखाने के लिए हमें कोई टीचर नहीं आता या हम किसी टीचर के पास नहीं जाते। इस भाषा को सीख, इस भाषा को हम अपने घर पे, अपने परिवार में, अपने लोगों को देखकर सीखते हैं या आस पड़ोस के लोगों को देखकर सीखते हैं। इससे अलग इसे हमें सीखने के लिए कोई अलग से व्यवस्था नहीं की जाती। इसे मातृभाषा बोलते हैं, अर्थात ये हमारी, ये मान सकते हैं कि हमारी माँ की भाषा है। ये हमारी माँ की भाषा है। मातृभाषा वह भाषा जब कोई छोटा बच्चा जन्म लेता है तो उसे सिखाने के लिए अलग से व्यवस्था नहीं की जाती। वो जिस भाषा को, जिस जिस भाषा क्षेत्र में वो रहता है उसी भाषा को वो धीरे धीरे बोलने लगता है। जैसे आप अगर HINDI भाषा क्षेत्र में रहते हैं तो आपको HINDI सिखाने के लिए अलग से स्कूल जाने की आवश्यकता नहीं होती। जैसे अगर अगर बात करते हैं हम, अगर हम दक्षिण भारत में जाते हैं, दक्षिण भारत में जैसे कन्नड़ बोली जाती है, तमिल बोली जाती है। तमिलनाडु की बात करें जाए, तमिलनाडु में तमिल बोली जाती है। वहाँ पे जो मातृभाषा होगी वो तमिल होगी। तमिल, क्योंकि तमिल वहाँ के लगभग लगभग क्या हर जगह वहाँ पे तमिल भाषा सरलता से बोली जाती है और समझी जाती है। वो तमिल तमिल भाषा क्षेत्र होगा। उसके लिए अब जो वहाँ पे जो बच्चा जन्म लेता है उसे अलग से सीखने की कोई आवश्यकता नहीं होती, लेकिन HINDI उसको सिखाई जाती है स्कूल में, HINDI उसको सिखाई जाती है अलग से, लेकिन उसकी जो मातृभाषा तमिल होगी उसे सीखने की अलग से आवश्यकता नहीं होती। ठीक है बच्चों, अगर कोई यूएसए में जन्म लेता है तो उसकी जो मातृभाषा अंग्रेजी होगी, इंग्लिश उसकी मातृभाषा होगी और उसे अलग से सीखने की आवश्यकता नहीं होती। जैसे वो लोग, कुछ लोग अंग्रेज HINDI सीख लेते हैं तो लेकिन HINDI उनकी मातृभाषा नहीं है, उसे सीखने के लिए उन्हें अलग से क्लास ज्वाइन करनी पड़ती है या कहीं से सीखनी पड़ती है। ठीक है, लेकिन मातृभाषा को सीखने की आवश्यकता नहीं होती, ये हमें बचपन से ही अभ्यास में आ जाती है। अगर बात करते हैं हम राष्ट्रीय भाषा, राष्ट्रीय भाषा वह भाषा होती है जो किसी विशेष राष्ट्र में बोली जाती है, जो पूरे देश में बोली जाती है। जैसे हमारी भारत की कोई राष्ट्रीय भाषा नहीं है। ऐसा नहीं है कि HINDI को राष्ट्रीय भाषा बनाने का प्रयास नहीं किया गया, किया गया था, लेकिन कुछ कारणों की वजह से HINDI को राष्ट्रीय भाषा नहीं बनाया गया। कि राष्ट्रीय भाषा, क्योंकि भारत जो है वो बहुभाषा क्षेत्र है, बहुभाषीय देश है, यहाँ पे बहुत सारी भाषाएं हैं, तो इसे HINDI को राष्ट्रीय भाषा नहीं बना बना पाए, लेकिन HINDI हमारी राज्य भाषा है। तो राष्ट्रीय भाषा वो भाषा होती है, राज्य भाषा वो भाषा होती है जो किसी एक देश के द्वारा बोली जाती है, किसी एक देश की, पूरे देश की एक भाषा होती है। अब बात करते हैं राज्य भाषा की। राज्य राजभाषा, राजभाषा क्या होती है? राजभाषा वह भाषा होती है, राजभाषा वह भाषा होती है जिसमें सरकारी कामकाज किए जाते हैं। जितने भी सरकारी कामकाज है वो राजभाषा में किए जाते हैं। हमारी दो राज्य भाषाएं हैं, HINDI और अंग्रेजी। जितने भी आपके कोर्ट में जो केस होते हैं या फिर सरकारी ऑफिस में जितने भी केस होते हैं, उन सभी को जो काम, उन सभी के जो काम किए जाते हैं वो राज्य भाषा में किए जाते हैं। तो HINDI हमारी राज्य भाषा है, HINDI हमारी राज्य भाषा है।
आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा, आप लोग इसे नोट कर लीजिए। अब हम बात करते हैं, हम देखते हैं कि जो भाषा है वो किसी की पारिवारिक संपत्ति नहीं होती, अर्थात अर्थात पैतृक संपत्ति नहीं होती। भाषा किसी की पैतृक संपत्ति नहीं हो सकती, भाषा किसी की पैतृक संपत्ति नहीं हो सकती, ठीक है। भाषा सामाजिक संपत्ति होती है, भाषा अर्जित संपत्ति होती है, ठीक है बच्चों। भाषा किसी की व्यक्तिगत संपत्ति नहीं हो सकती या किसी की पैतृक संपत्ति नहीं हो सकती। अगर हम भाषा की बात करते हैं तो यह है किसी की भाषा किसी की पैतृक संपत्ति, भाषा किसी की पैतृक संपत्ति नहीं होती और ना ही भाषा व्यक्तिगत संपत्ति होती है, और ना ही भाषा व्यक्तिगत अर्थात पैतृक संपत्ति। जैसे माता पिता ने अपनी जितनी भी जितनी भी उन्होंने मतलब उन्होंने जितना जितनी भी उन्होंने संपत्ति को इकट्ठा किया है वो आपको दे देते हैं और आप अपने बच्चों को दे देते हैं और आपके बाबा ने आपके पिता को दी थी। इसी तरह भाषा, भाषा किसी की पैतृक संपत्ति नहीं है। किसी के भी माँ बाप अपने बच्चों को भाषा नहीं दे सकते। भाषा अभ्यास के द्वारा आती है, भाषा को सीखने के लिए अभ्यास करना होता है। भाषा किसी की व्यक्तिगत संपत्ति नहीं होती। भाषा पर अर्थात भाषा पर किसी भी व्यक्ति विशेष का अधिकार नहीं होता, किसी कुल विशेष का अधिकार नहीं होता। लेकिन भाषा अर्जित संपत्ति होती है, भाषा को अर्जित किया जा सकता है। देख रहा है ना? अच्छा, भाषा को अर्जित किया जा सकता है अर्थात भाषा को अभ्यास के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। किसी व्यक्ति विशेष का इस पर कोई अधिकार नहीं होता। भाषा पूरे परि, पूरे समाज समाज की संस, पूरे समाज की संपत्ति होती है। भाषा पूरे समाज की पूरे समाज की भाषा पूरे समाज की संपत्ति होती है, पूरे समाज की संपत्ति।
किसी व्यक्ति विशेष का अधिकार नहीं होता, इस पे सबका अधिकार होता है, पूरे समाज का अधिकार भाषा पे होता है। भाषा को कोई भी सीख सकता है, कोई भी बोल सकता है, किसी भी भाषा को सीख सकता है, इसलिए यहाँ पे किसी का कोई भी अधिकार नहीं होता। <clears throat> नोट कर लीजिए। अगर बात करते हैं हम, <clears throat> आपने नोट कर लिया होगा, बात करते हैं भाषा की सबसे छोटी इकाई। भाषा की सबसे छोटी इकाई शब्द होती है और भाषा की सबसे छोटी सार्थक इकाई वाक्य होती है। भाषा की सबसे छोटी, इसे रफ कर देते हैं ताकि अच्छे से आप लोग, मैं ऊपर लिख सकूं और आप लोग समझ सको। इसे रफ कर देते हैं। भाषा की सबसे छोटी, भाषा की सबसे छोटी इकाई शब्द होती है, शब्द होता है। शब्द जैसे, जैसे कोई शब्द है, जैसे आम, आम, कुर्सी, मेज, पेन, मार्कर, बोर्ड, हाँ, कैमरा, जैसे आपका बुक्स, आपके अदर चीज़ें, ठीक है। शब्द जैसे अगर बात करते हैं, कुछ वर्ण सोचते हैं, वर्ण, वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई नहीं हो सकती। वर्ण ध्वनि की सबसे छोटी इकाई होती है, वर्ण ध्वनि की सबसे छोटी इकाई होती है, भाषा की सबसे छोटी इकाई शब्द होती है। जैसे शब्द हो गया पानी, पानी शब्द की अगर हम बात करते हैं, क्योंकि भाषा जो है, भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मन के विचारों को समझा जा सकता है, मन के विचारों को समझा जा सकता है, ना कि बस बोल देते हैं और उसे भाषा मान लेते हैं। नहीं, अगर हम इसे अलग-अलग कर देते हैं, पे, आ, ने, ई, पानी। अब अगर मैं आपको बोलता हूँ बस पे, या मैं आपको बोलता हूँ आ, या आपको बोलता हूँ ई, या बोल देता हूँ ने, तो क्या आप लोग समझ सकते हो? नहीं समझ सकते।
क्योंकि ये एक ध्वनि है, ये ध्वनि की सबसे छोटी इकाई होती है, लेकिन भाषा उसे कहते हैं जिसे हम समझ सकते हैं। अब मैंने आपको बोला पानी, अगर मैं जैसे ही आपको पानी बोलता हूँ आप समझ जाते हो कि मैं पानी कहना चाहता हूँ। अब पानी तो नदी में भी पानी है, गिलास में भी पानी है, ठीक है ना, लेकिन आप समझ गए कि मैं पानी की बात कर रहा हूँ। जैसे मैं कहता हूँ आम, आप समझ गए कि मैं आम के बारे में कुछ कहना चाहता हूँ। इसी प्रकार भाषा की सबसे छोटी सार्थक इकाई, सबसे छोटी सार्थक इकाई, सार्थक इकाई, सार्थक इकाई वाक्य होती है, वाक्य, वाक्य होता है। भाषा की सबसे छोटी सार्थक इकाई वाक्य होती है, वाक्य होता है, सॉरी सॉरी भाषा की सबसे छोटी सार्थक इकाई वाक्य होता है। वाक्य, जैसे मैंने कहा मुझे एक गिलास पानी चाहिए, मुझे मार्कर चाहिए, मुझे इंक चाहिए, मुझे बोर्ड चाहिए, <clears throat> मुझे बुक्स चाहिए, आप लोग समझ सकते हो। मैंने कहा मुझे एक मार्कर चाहिए, तो आप लोग समझ समझ सकते हो कि मैंने मार्कर मांगा है आपसे, मार्कर। आप समझ सकते हो कि मैंने एक वाक्य को पूरा कहा और मैंने अपने मन के विचारों को आसानी से आपको समझा दिया। मैंने कहा मुझे एक गिलास पानी चाहिए, तो आप समझ सकते हो कि मैंने पानी मांगा, आपने मुझे कुछ कहा और मैं उस बात को अच्छे से समझ सकता हूँ। तो भाषा की सबसे छोटी सार्थक इकाई वाक्य होती है। ठीक है बच्चों, आज के लिए हम इतना ही रखेंगे, आज के लिए हम इतने रखेंगे। आप लोगों से कल मुलाकात होगी, आप लोगों से कल मुलाकात होगी और I hope so आप लोगों को अच्छे से समझ में भी आया होगा। I hope so आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर कुछ भी प्रॉब्लम रही है तो आप लोग कमेंट में बता सकते हो और <clears throat> आप लोगों की कमेंट पढ़ी जाएगी और उस बात पे गौर किया जाएगा। जितना होगा आप लोगों को बेस्ट कराया जाएगा। बस आप लोगों को इतना करना है कि जितना आपको यहाँ पे पढ़ाया जाता है आप लोगों को उसके अच्छे से नोट्स बनाने हैं, उसको अच्छे से याद करना है। जितना आपको पढ़ाया जाता है उसका रोज़ की रोज़ रिवीजन किया जाए। अगर आप उसका रोज़ रिवीजन करते हैं तो आप EXAM टाइम में आपको अच्छा अच्छे अंक मिलने में मदद होगी और आप अच्छे अंक गेन कर पाएंगे। ठीक है बच्चों, अब हम चलते हैं, कल मिलते हैं बच्चों। <clears throat> जितना आपको लिखाया अच्छे से नोट किया होगा और अच्छे से उसे याद करना, क्योंकि कल आते ही मैं आपसे पहले इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछूंगा।